कोंगरस के राश्टिय त्पांद्याने कि वह एक्सिन राश्ट्वाद को लेकर बड़ा व्यान दिया है विकस ने कहा भारत ने तीसरे चरंटी ट्राईल की समिक्षा के बिना इसके इस्तमाल की अनुमति दे दी है कॉंग्रिस के राश्ट्य सची विकास उपाध्या ने भारत में कोविशिल्ड और कोवैक्सिन को अनुमती दिये जाने को जल्दबाजी में लिया क्या निर्णय बताया उन्होंने सवाल उठाया कि दोनों वैक्सिन के तीसरे ट्राइल के आकड़े जारी के बिना अनुमती कैसे दे दी गई इसकी उमीद किसी को नहीं थी विगास उपाध्या ने आरोप लगाया कि मोधी सरकार राष्टवात के नाम पर देश को खत्रे में डाल रही है जबकि तीसरे चरण के ट्राइल में बड़ी संख्या में लोगों पर उस दवा का टेस्ट किया जाता है और फिर उसके आये परिणामों के आधार पर पता अचा है उनके फेस 3 ट्राइल के आगड़े अलग-अलग है अक्सपोर्ट की वैक्सिन को 70 फिजदी तक कारगर बताया गया है परन्तु भारत में को वैक्सिन के अलावा कोवी शिल्ड कितने लोगों पर कारगर है इस पर शंसाय बना हुआ है इसमें तो यहां होना चाहिए था कि पूरा मोधी मंत्री मंदाल एक साथ इस वैक्सिन को लागा कर देश को एक विश्वास का संदिज देते जबकि इसकी ठीक उलट मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवरास सिंग ने इस वैक्सिन को न लगाने की बात कल लोगों में और शंका उत्पन कर लिदी है पर इसका ट्राइल हुआ था जब कि तीसरे चरण के ट्राइल में 22,500 लोगों पर इसको आजमाने की बात कही गई लेकिन इनके आकड़े सार्वजनिक नहीं किये गए हैं इसका साथ मतलब है कि को वैक्शिन का अभी तक तीसरे चरण का ट्राइल ही नहीं हुआ और अनमती दे दी गई विगास उपादिया ने कहा डेटा को लेकर पारदर्शी होने की जिम्मेदारी केंडर सरकार की है और अगर वह ऐसा नहीं करते तो यहां लोगों के महरे उसों को प्रभावित करेगा अगर प्रभावित के नाम से प्रफोगेंडा कर रिये जब की भारती जनता पार्टी की पूरी केंडर के मंत्री है उनको सबसे पहले कोविट की जो को वेक्सीन है उसका इस्तमाल उनको उन पर होना चे ताकि लोगों को विश्वास हो उसके बाद संचाई की स्थिती बंति करके इस बात को कहते हैं कि मैं वेक्सीन को नहीं लगवाऊंगा आज पूरे देश के अंदर या पूरे विश्व में करूना को लेकर एक डर है लोगों के मन में उस समय अगर इस प्रकार की स्थितियां पैदा होती है तो और आप उसको राष्टवाद का नाम देते हैं हर लोगों के इमोशन से खेलने का काम भारती जंता पाट्डी की मोधी सरकार कर रही है मेरा सिर्फ यह कहना है कि वैक्सीन जो तीसरे चरण की वैक्सीन का जो इस्तमाल किया गया उसके जो डाटा है उसको लोगों के सामें प्रस्थूत करने कि आप सकता थी और आप जब विश्वास लेना चाहिए जन्ता में विश्वास होना चाहिए और उसके बाद इसका इस्तमाल होना चाहिए तो अब इकले बस इतना है तब तक लिए हमें दी जाज़त और इस प्रकार की लिटेश्ट और रोग्चे खबरों से जुड़े रहने के लिए देखना न भूले नेशन अप्डेट डॉट इन और हाप खबरों से हर पल अपडेट रहने के लिए गूगल पेस्टोड से डा